दिली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ने अनाधिकरित कलोनियों को लेकर कल बड़ा एलान किया बड़ा एलान ये था कि अनाधिकरित कलोनियों में रहने वाले सभी लोगों को मकान का मालिकाना हक मिलने जा रहा है लेकिन उनके आशियाने के सपने पर पानी फिर सकता है और बीजेपी के प्रवक्ता ये बड़ा आरोप लगा रहे हैं कि सरकार जनवरी 2021 तक कलोनियों का सर्वे करेगी ऐसे में मालिकाना हक, क्या चुनावी, हतकंडा है, वोटों की राजनीती है हरीश कुरान से बात करते हैं, हरीश जी आपके पास जो डॉक्यमेंट है उससे तो लग रहा है कि ये सपना तिसले 2-3 सालों में अगले पूरा नहीं होने वाला है दिल्ली की सरकार को जूट बोलना बहुत अच्छी तरह आता है करने के लिए और कहीं ना कहीं जो हक है लोगों का उसको पूरा करने के लिए केंद्र सरकार ने बीड़ा उठा लिया है लेकिन वो सब को खतम करने के लिए उसको क्रेट लेने के चक्कर में वह यह भूल गए कि वह जिस परकार से उन्होंने चिठी लिखी है और खुद कह रहे हैं दिली सरकार की चिठी है केंद्र सरकार की चिठी में उन्हें खुद टाइम मांगा है कि 2021 जनवरी तक हमें टाइम दिया जाए सर्वे करने के लिए सर्वे हुआ नहीं होई नहीं कहां पर बुरियादी सुविदाहें दी जाएंगी जिसे पार्क है कोसे को कहीं तैय हुआ नहीं और आपने आनवज़ में कह दिया कि चूकर की वोट पाने हैं आपने और जो लोगों को सांबूती लेनी है इसलिए आपने कर कि हम ए रीजिस्ट्री कोलने जा रह मेरी दिल्ली की जनता को पता है कि सर्वे कराने का काम किसका है और किसले पैसे देने हैं लेकिन पैसे किसले देने हैं दिल्ली की सरकार खुद कह रही है कि जनवरी 2021 तक का समय लग रहा है और परवरी के अंदर संभवता चुनाव है यानि चुनावी रोटियां सिर्फ यही मेरा कहना और मैंने एक दस्तावे और जारी किया है जिस पे 2016 से सरकार केंदर की सरकार जवाब मांग रही है कुछ जानकारियां मांग रही है 2019 आ गया आज तक आपने ये एक बार एक बार दिखा दीजेगा ये दिली सरकार का ही लेटर है जो केंदर सरकार को लिखा गया है जिसके अंदर साफ़तोर पर लिखा हुआ है कि जनवरी 2021 तक बाउन्डरी तक डिसाइड होंगी यानि कि फरवरी 2020 में चुनाव हैं सरकार इस सेपरेट सेल बनाया जाना है जो कि ये देखेगा कि कहां पर क्या गाम होना है वो भी दिली सरकार ने नहीं किया है या आरोप हरिश कुराना का बड़ा है तो यानि ऐसे लोग जो ये सपना संजोई बैठे थे कि केजरीवाल सरकार चुनावों से ठीक पहले उनको मकान देन रखता है क्यामरा मैं ललित के साथ तरुंकालरा टोटल न्यूज दिली